हेलो दोस्तों, मेरा नाम अनिल कुमार है और एक बार फिर से आपका स्वागत है Anil Farming में एक और मज़ेदार टॉपिक को लेकर। वीडियो को शुरू करने से पहले हमारे सभी भाइयों को नमस्कार और हमारे सभी भाइयों से निवेदन है कि चैनल पर बने रहने के लिए चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर ले, ऐसे और भी जानकारी पाने के लिए। आज हम बात करेंगे पहले दिन से पिग के बच्चे को क्या देना चाहिए ताकि बच्चा कमज़ोर ना हो और तंदुरुस्त रहे। पहले दिन बच्चा पैदा होता है, उसके अगले दिन दांत काट दिए जाते हैं। उसके चौथे दिन बाद एक एम एल आयरन देना चाहिए। उसके पाँचवें दिन बाद एक एम एल की एक एम एल बी कॉम्प्लेक्स देना चाहिए। उसके बाद दसवें दिन कंप्लीट होने के बाद दस दिन बाद एक एम एल आयरन, उसके पंद्रह दिन बाद दो एम एल बी कॉम्प्लेक्स, उसके बाद सत्रह से बीस दिन होने के बाद सत्रह से बीस, सत्रह से इक्कीस दिन के बीच में एक एम एल सीरोफ्लेक्स वैक्सीन देना चाहिए। शरीर को बूस्ट करने के लिए तेईस दिन के बाद half M L immunity booster देना चाहिए। उसके चालीस से पैंतालीस दिन बाद डी वार्मिंग देना चाहिए। तीस दिन कंप्लीट होने के बाद S F swine fever medicine देना चाहिए। तीस दिन नहीं, पचास दिन कंप्लीट होने के बाद, क्योंकि चालीस से पैंतालीस दिन बाद आपने डी फॉर्मिंग देना दिया था। पचास दिन कंप्लीट होने के बाद S F swine fever medicine देना चाहिए। उसके पैंसठ दिन कंप्लीट होने के बाद एस एफ स्वाइन फीवर फिर से देना चाहिए ताकि बच्चा बीमार न पड़े। 85 डेज़, पचासी दिन पूरा होने के बाद एफ एम डी खुर मुँह पका की दवा देनी चाहिए, जो अक्सर पिग में होता ही होता है। खुर मुँह पका हर एक, एक साल में हर एक पिग को होता है, अगर आप टाइम से दवा नहीं कराते हैं तो। आज के लिए बस इतना ही, आगे की जानकारी हम आपको नेक्स्ट वीडियो में देंगे। धन्यवाद।